Hi guys and welcome back to the channel. कई दिनों से कोई व्लॉग नहीं आया, उसकी वजह ये थी कि हम इंडिया ट्रैवल कर रहे थे और मैं अपना पूरा टाइम फैमिली और फ्रेंड के साथ स्पेंड करना चाहता था, जो कि मैंने किया। एज़ हम तकरीबन वन एंड हाफ ईयर्स के बाद इंडिया गए थे। सो, आज का व्लॉग बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिसकी वजह से ये इन्फॉर्मेशन उन लोगों तक पहुंचे जो कि अब्रॉड से इंडिया ट्रैवल करना चाहते हैं। So let's get started. Okay, तो ये व्लॉग है travel guidelines पर to India and it will be valid for almost all the countries, but I will be sharing my experience from Dubai to India. So सबसे पहले तो सारी कन्फ्यूजन को छोड़कर आप अपने टिकट्स बुक कर लीजिए, क्योंकि उसके बिना आगे की सारी बातें बेकार है। एक बार आपकी टिकट्स बुक हो जाएं तो उसके बाद न्यू दिल्ली एयरपोर्ट की वेबसाइट के through exemption and self health declaration के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वेबसाइट ओपन होने पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। टॉप राइट कॉर्नर में आप air suvidha का आइकॉन देख सकते हैं। वहां पर क्लिक करने पर आपको तीन ऑप्शन नज़र आएंगे: track application status, fill self reporting form, apply for exemption. सबसे पहले हमें अप्लाई फॉर एग्जेम्पशन पर क्लिक करना है। पेज खुलते ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगी कि अगर आप इंडिया आने पर कोई कनेक्टिंग फ़्लाइट ले रहे हैं तो R T P C R test mandatory है। अगर आपने टेस्ट नहीं करवाया है तो आपको आपकी अगली फ़्लाइट लेने में दिक्कत आएगी। कुछ एयरपोर्ट्स पर टेस्टिंग की फैसिलिटी अवेलेबल है, बट आप ये मेक श्योर करें आपकी कनेक्टिंग फ़्लाइट में सफिशिएंट टाइम हो, अदरवाइज़ निगेटिव टेस्ट रिपोर्ट आने तक आप कोई भी कनेक्टिंग फ़्लाइट नहीं ले सकते हो। इंडिया आने के लिए कोविड टेस्ट करना मैंडेटरी नहीं है, बट सभी स्टेट्स की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं एंड टाइम टू टाइम ये पॉलिसी चेंज होते रहती हैं। तो बेस्ट ये रहेगा कि आप अपने स्टेट्स की रिक्वायरमेंट्स चेक कर लें और सबसे अच्छा ये रहेगा कि अपने साथ R T P C R test की निगेटिव रिपोर्ट कैरी करें। As per Indian requirements, test should not be conducted more than 72 hours. So आप ये ध्यान रखें कि टेस्ट की 72 आवर्स की वैलिडिटी आपके एयरपोर्ट से बाहर निकलने तक होनी चाहिए। Otherwise depends on state rules, आपको 7 days institutional quarantine followed by 7 days home quarantine और 14 डेज़ होम क्वारंटाइन करना पड़ सकता है।
सो, अगर आप क्वारंटाइन से एग्जेम्पशन चाहते हैं तो आपको पांच कैटेगरीज़ में फ़ायदा मिल सकता है, जिसमें से चार कैटेगरीज़ में एग्जेम्पशन बिना कोविड रिपोर्ट के है और एक विद कोविड रिपोर्ट के है। एग्जेम्पशन फॉर्म ओपन करने पे आपको कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस मिलेगा, जहां पे आपको आपकी सारी डिटेल्स फिल करनी होंगी। अगर आपकी फ़्लाइट को टाइम है तो आप एडवांस में चार से पाँच दिन पहले ये फॉर्म फिल कर दीजिए, एज़ अप्रूवल आने में दो से तीन दिन लगते हैं। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। सो, इस फॉर्म में आपको सारी डिटेल्स फिल कर देनी है। उसके बाद पांच कैटेगरीज़ हैं, जिसमें पहली कैटेगरी है प्रेग्नेंट वुमन की, जिसमें आपको अटैच करना पड़ेगा डॉक्टर का रिकमेंडेशन लेटर। सेकंड कैटेगरी आती है parents accompanied by children below ten years. इसमें आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि आप कोई छोटे बच्चे के साथ ट्रैवल कर रहे हैं जिसकी एज दस साल से कम है। उसके लिए आपको पासपोर्ट की कॉपी अटैच करनी पड़ेगी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में। थर्ड कैटेगरी है सफरिंग फ्रॉम सीरियस इलनेस। इसमें आपको अगेन मेडिकल सर्टिफिकेट अटैच करना पड़ेगा। फोर्थ कैटेगरी है suffered a death in the family. अगर आपके परिवार में किसी की डेथ हो गई है तो उसमें भी आप एग्जेम्पशन ले सकते हैं। उसके लिए आपको डेथ सर्टिफिकेट अटैच करना पड़ेगा या डॉक्टर का सर्टिफिकेट अटैच करना पड़ेगा। और फिफ्थ कैटेगरी है R T P C R negative report की। अगर आप ये अटैच कर देते हैं तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाता है क्वारंटाइन से। सो, सारी डिटेल्स फिल करके और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अटैच करके आप इसे सबमिट कर दीजिए। उसके बाद आपको एक रेफरेंस नंबर आपके ईमेल पे आ जाएगा। अगर आपने वेल इन एडवांस में ये फॉर्म फिल किया हुआ है तो आपको अप्रूवल दो से तीन दिन में मिल जाएगा और आपकी ट्रैवल डेट के एक दिन पहले आप सेल्फ डिक्लेरेशन या सेल्फ रिपोर्टिंग फॉर्म फिल कर दीजिए, जिसमें आप सेम ई आर ओ नंबर जो कि आपके एग्जम्पशन फॉर्म पे जनरेट हुई होगी उसे यूज़ कर सकते हैं, तो आपकी सारी सेव डिटेल्स ऑटोमेटिकली फॉर्म में आ जाएंगी। फिर ये फॉर्म भी फिल करके आप सबमिट कर दीजिए। ये फॉर्म आपके हेल्थ डिक्लेरेशन के बारे में है। ये भी एक मैंडेटरी फॉर्म है। हेल्थ डिक्लेरेशन का फॉर्म फिल करना सभी पैसेंजर्स के लिए मैंडेटरी है। अगर आप ऑनलाइन फिल करते हैं तो यह आपके लिए बेस्ट रहेगा, अदरवाइज़ आपकी एयरलाइन आपको ये फॉर्म फ़्लाइट में भी प्रोवाइड करेगी। तो आप चाहें तो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आप आपके फ़्लाइट में ही फिल करके गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को हैंड ओवर कर सकते हैं once you get landed at your desired airport. Okay, so ये सारी प्रोसीजर थी आपके एयरपोर्ट पहुंचने से पहले।
आपके एयरपोर्ट पहुंचने से पहले आप वेब चेक इन भी कर सकते हैं या काउंटर चेक इन भी कर सकते हैं, जो कि हम पहले किया करते थे, नॉर्मल प्रोसीजर है। सो, फ़र्ज़ कीजिए कि आपने वेब चेक इन कर लिया है या काउंटर चेक इन हो गया है आपका, उसके बाद नॉर्मली आपको इमिग्रेशन क्लियर करना है और इमिग्रेशन क्लियर करने के बाद आप फ़्लाइट बोर्ड कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि आपने अपना फेस मास्क लगाया हुआ है अपनी सुरक्षा के लिए और अपने साथ में ट्रैवल कर रहे लोगों की सुरक्षा के लिए। फ़्लाइट्स ऑलमोस्ट फुल चल रही हैं तो उसमें सोशल डिस्टेंसिंग का कोई स्कोप नहीं है। जब आपकी फ़्लाइट इंडियन एयरपोर्ट पर लैंड हो जाएगी, उसके बाद आपकी थर्मल स्क्रीनिंग होगी और आपको इमिग्रेशन क्लियर करना पड़ेगा। उसके बाद कस्टम क्लियर करिए और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को अगर आपने एग्जम्पशन लिया हुआ है किसी कैटेगरी में तो अपना एग्जम्पशन फॉर्म शो करिए। अदरवाइज़ अगर आप क्वारंटाइन करना चाहते हैं तो आपको आपके डेस्टिनेशन पे जाना पड़ेगा जहाँ भी आपको क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ अवेलेबल है और उसके बाद आप घर जा सकते हैं। अगर आपके पास R T P C R test की नेगेटिव रिपोर्ट है तो आपको कोई क्वारंटाइन नहीं करना है, आप घर जा सकते हैं और अपना वेकेशन एंजॉय कर सकते हैं। बट ये ध्यान रखिएगा कि आप अपनी और औरों की सेफ्टी के लिए हमेशा फेस मास्क यूज़ करें और अपने आसपास साफ़ सफाई रखें, अपने हाथों को बार-बार साबुन से धोएं या सैनिटाइज़ करें। ये आपके लिए और औरों के लिए अच्छा रहेगा। So that's it for the day guys. I hope आप लोगों को ये व्लॉग पसंद आया होगा। ये व्लॉग आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर पसंद आया है तो ये डिटेल्स आप आपके फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं और चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So that's it for the day guys. मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। Until then take care and bye bye.